तिस्ट नमबर तईस उसमें पेट्रोल अपने उपर छर्का और पागलों की तरह माचिस धूंडने लगी इस्द को पेट्रोल की बद्बू बाहर तक एक उसने धक्के से दर्वाजे का लाग तोड़ा माचिस की तीली राबा के हाथ में थी माचिस की तीली कपकपाते हाथों से जैसे ही जला इसने इस्द ने वो जलती एव तीली अपनी मुठी में ले ली फिर इसी हाथ से राबा को थपड़ों से मारा और घसीट कर बाहर लाया क्या कर रही थी ये तुम उसने बाजूहे से पकड़ कर उसे जھंजोडा इस्द की चमाटों से इसके मुँसे खून छूट गया कच्रा कहा है ना तुमने तो वही कच्रा जला रही थी ताका तुम है अब बदबुनाए मेरी और अपने किरदार की तरह मुट्तर और पाक रहो तुम जानती हो खुदकशी हराम है हाँ तो मैं कौन सा हलाली हूँ हराम चीज हूँ ना हराम ही मरो नगी इस्द ने गुसे से आंखें मैच ले फिर वो उसे अंदर कमरे में लेकर आया छोड़ो मुझे मरने दो मैं अब नहीं जी सकती ऐसी जिन्दगी और मरने भी नहीं डूंगा उस तरह तुम है में इस्द उसे उठा कर वाश रूम में लाया और उस पर शावर खुला नहा जल्दी से और उतारो ये कपड़े वो रोते रोते खुद को रगड़ती इसी शावर तले बैठे काफी देर खुद को ऐसे रगड़ती रही जैसे को नोच नोच कर अपनी खाल उतार रहा हूँ इसकी आवाज बाहर तक आ रही थी रोने की सिसकने की कैसे करूं साफ ये गंदगी खुद से कैसे मर्द तो एक घुसल लेकर के पाक हो जाता है और औरत सारी जिन्दगी खुद को पाकिजा साबित करने में गुजार देती है फिर भी साफ नहीं रह पाती एक बार वो गिर जाए की चर में तो उसके धबे सारी जिन्दगी खुद से नहीं मिटा सकती इसकी दिलसोज चीखें इस्द से सुनी ना गए वो अपने बाल नोचनी लगा परेशानी से क्या करू में अगर उसने दोबारा को ऐसी हरकत की तो कैसे बचानीगा उसे इस्द बहुत परेशान हो गया इसके इस अकदाम से कमरे में वो इधर उधर टहलता रहा इसे एमशा कली को देने का डर इस्द के दिल में बैठ गया था काफी देर होग वो वाश रूम से बाहर नाए इसकी सिस्कियों की आवाज भी यत दम रुग थी वो वाश रूम में दाखिल एवा वो फर्श पर बैठी खिले शावर तले ठके हारे आंसू बहा रही थी इसकी मध्धम मध्धम सिस्कियां पानी के शोर तले दब्ग थी तुम नहा कर बाहर इगा ये काम भी मैं खुद करूँ अब उसने सर उठा कर उसे देखा तो इस्द का दिल दोहल कर रह गया ऐसे लग रहा था आंसू नहीं खून बह रहा था उसकी आँखों से इस्द बहुत दराएवा था इसकी खुद को आग लगाने वाली हरकत से वो दो दिन आफिस भी ना गया राबा की मसलसल निगरानी करता रहा के वो जजबात में आकर फिर से को गलत कदम ना उठा ले तबियत भी इसकी काफी खराब थी कुलिगुस को फोन करके इसने फौरी तोर पर मीड रखी जो सुबह से इस्द की वापसी तक ताबा के साथ होती थी राबा काफी बहतर हो चुकी थी लेकिन इस्द अब तक इसकी खुद कशी का मनजर नहीं भूला था बानो नाम था मीड का बहुत समझदार और अच्छी खातून थी वो इस्द कुछ रेलिक्स हो गया था बानो की वज़े से राबा का भी दिल लग गया था बानो के साथ बानो अक्सर अपनी दो बेटियों को भी साथ ले आती वो दिन राबा का बहुत अच्छा गुजरता था जिस दिन बानो की बेटियां आते इस्द ने इसे कुछ भी कहना छोड़ दिया था वो बस काम की बात करता और अपने कमरे तक महदूद रहता इसे नहीं मालूम था के ताबा इतने बड़े घर में इसकी मौजूदगी में भी रात कैसे गुजरती है तनहा कमरे में बड़ी बड़ी दीवारे रात के अंधेरे में इसे देव की तरह लगती थी वो रात को लौट जला कर कुरान पाक अपने साथ सरहाने रख कर सोती थी लेकिन सोती भी उस तरह के पंखे की एवा से भी डर कर उच जाती कितनी रातें वो जागे सुवी गुजारती थी इस्द को मालूम नहीं था नर्म मलाम बिस्तर से भी अक्सर वो खौफजदा हो जाती थी इसकी घटी घटी डरी सहमी सांसे सुबह बानों को देख कर बहाल होती थी एक दिन राबा फोन पर बातों में मगन थी निमल के साथ आज बानों नहीं थी निमल ताबा को जियान की शरारतें सुना सुना कर अनिसा रही थी राबा का दिल उदास हो गया कि वो अपने बえば च्छे की छूटी छूटी शरारतें अपनी आँखों से नहीं देख सकती थी क्यूंकि इस एक मिनट जियान को अपने सामने बरदाश्ट नहीं करता था लेकिन वो निमल और नर्गिस की वज़ा से बेफिक्र थी क्यूंकि राबा से जावो दोनों जियान को चाहती थी नर्गिस का दिन ही जियान को देख कर शुरू होता था अभी भी वो जियान की बात पर मुस्करा रही थी के बाहर बैल बजी और मुसलसल बजती रही रताबा फोन काट कर बाहर एकौन है मैं हूँ बानो जल्दी दर्वाजा खोली शाम होने को थी राबा ने दर्वाजा खोला तो वो जर्द चहरे के साथ अंदर दाखिले अब बानो सांस नहीं ले पा रही थी राबा उसे देख कर घबराग क्या एवा है बानो खाला बोलें जल्दी से क्या एवा है बानो के होनत बिल्कुल सफेद हो रही थे पाहे में इसके जूते भी नहीं थे राबा का दिल डूबता जा रहा था बानो खाला बता है क्या एवा है आपको बानो अटक्ती सांसों में बोली बी बी जल्दी चलू मेरे साथ मेरी मदद करो कहां चलो कुछ बता है तो सही वो सीना पेट पेट कर बोली B.B.G. मेरी बेटी साधिया को लूट लिया जालमोंने खबर थी आधमाका राबा के पेरों तले से जमीन निकल गए किसने लूट लिया साधिया को बानो खाला बता है तो सही कुछ मेरी साधिया की इस्थ लूट ली बेगैरतोंने BBG अभी पोलीस वाले नहीं छोड़ रही मेरी तो बच्ची एविश में भी नहीं BBG इस्द साहिब को फोन करे मेरी मदद करे बानो की बात सुनकर राबा के जिस्म से सांस ही निकल गया वो बानो के साथ ही जमीन पर गरी बानो ने हाथ जोड़े बी बी जी जल्दी से इस्द साहिब को बिलाओ राबा उड़ते एविश के साथ अंदर्ग और इस्द को बताया कि साधिया का रैप एवा है वो जिना एविस्पटल की एमर्जेंसी में है अब जल्दी पहुँचे वहाँ फिर वो चादर पहन करबानों के साथ रिक्षे में एस्द साल पहंची चौदा साला मासूम सी साधिया खून से लगपत बिस्तर पर पड़ी थी राबा के कदम वही रुकी साधिया को देखकर वो नीम बेहोशी की हालत में चलाने लगी अमी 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 बचा मुझे उम्मी, उम्मी, साधिया की चीखें पूरी एमर्जेंसी में गूंज रही थी। इसके उचलने से खून के गत्रे जमीन पर टपकने लगे। डॉक्टर्स ने जल्दी से इसे इंजेक्शन दिया। अभी इसकी चीखें बंद एओ ही नहीं थीं के राबा की हालत गयर हो गए। साधिया जैसा दोरा इस पर भी पड़ा। वो इतनी जोर से चला के इसकी चीख पर सभी लोग डर गी। छोड़ क्यों नहीं देते इसे। साधिया के साथ होती जियादती का एक एक पिल उसे अपनी आँखों के परदों पर दे देने लगा। इस्द भी पहुँच चुका था एविस्पटल। रावा को एक फिमेल डॉक्टर ने पकड़ा। क्या एवा मैडम आपको इसकी हालत से ऐसे लग रहा था जैसे साधिया के साथ वो खुद भी दोबारा लुटी है। नहीं नहीं साधिया वो डॉक्टर को धक्का देकर इसकी तरफ बढ़ी। नरसों ने इसे रोका। वो रोके नहीं रुक रही थी। इसद एमर्जंसी में आया तो उसने रावा को भाग कर समाला। इस्द। साधिया वो साधिया कुछ नहीं होगा इसे। तुम रोना बंद करो। इसद उसे अपने साथ लगाए बाहर आया। फिर इसके आँसों अपनी हाथों से पोंचे बस चुप बड़ी मुश्किल से इसने इसे बहला कर गाड़ी में लाकर बिठाया इस्द के साथ वहां के डीग येस पी आफिसर थे इसने इनको बानों से मिलवाया फिर बानों को तसली दी के मैं आपके साथ हूँ अब परेशान ना हूँ साधिया का मुजरिम तीन दरिंदों ने मेरी बच्ची को नोश खाया फिर अजियत कली उदे मरा छोड़ गी इस्द की जमीन हल कर रह गी इस चौदा साला बच्ची के साथ इस्दमाई जियादती वो भी इसी के अपने घर में इस्द पुलिस आफिसर के साथ अंदर गया तो नीलो नील जखमी चहरा और बिस्तर की खून से लाल होती चादर देखकर इसके रूंटे खड़े होगी वो बरदाश्ट ना कर सका भागता एवा वो बाहर आ गया गाड़ी ड्राइव करते एवी इसका दिल खून के आंसू रू रहा था इसका बस नहीं चल रहा था कि वो साधिया के मुझरम डर लग रहा है मुझे इसके आगे हाथ बढ़ाया इमेहू साथ तमेरी फिर कैसा डर वो इसका हाथ थाम कर बाहरे गिली में गाड़ी के हान की आवाज पर वो इससे जा चुकी क्या एवा है यार तुम क्यों इतना डर रही हो तमेरी साथ तो कुछ नहीं अवाना चिलो अं पहले तो लानिज में बैठे टीग वी के साथ खुद को बहलाने लगा फिर अपने कमरे में गया तो रावा इसके पीछे पीछे वो पल्टा क्या एवा है रावा उसे देखने लगी पुछ कहना है तुम ने उसने कपकपाती आवाजमी बोला इस्द मुझे अकेले नहीं बहुत दर लगता है मुझे पिलेज अपने कमरे में सोने दे इसकी हालत इस्द को ठीक नहीं लग रही थी वो नर्मी से बोला एमम इमम इजा वो बैड के पास तक्यालिय लेटी नींद इसकी आँखों से कोसों दूर थी साधिया का दर्द इसके अंग-ंग से उठ रहा था वो बहुत बेचीन थी बार-बार उधर से उधर करवट बदलती कभी उठकर बैठ जाती कभी घटी-घटी आवाज में रोने लगती इस्द उसे नोट करते-करते सो गया राबा गुमसम सी सुबह किचन में खड़ी चाय बना रही थी इस्द इसके पीछे आया चिलूगी स बानो खाला के घर जाना है उसने हां में सर हिलाया और जल्दी से एलका फुलका सा नाश्ता करके इसके साथ बानो के घर के बाहर टेंट लगा देखकर वो ठटकी जा अंदर जा इस ने इसे अंदर भेजा जैसे ही वो अंदर इतो सामने ही सादिया का जखमों भरा जिस्म पेद कफन में लिट्टा एवा था बानो की छूटी बेटी नादिया राबा से जालिटी बाजी देखो ना क्या हो गया सादिया को ये दो दिन से नहीं बोल रही नाराज थी हम सबसे राजी ही नहीं हो रही हम मिना मिना कर ठगी हैं राबा को सादिया के चहरे में अपना च ले चलो। ये दुनिया रहने की जगह नहीं हमरे लिए। मुझे भी ले चलो। इसके जनाजे के साथ सब लोग खाने का इंतिजार करने कली बैठे रही के कब इनको साधिया के मातम के चावल नसीब एविन गे। फिर खाने की देगें साफ करके वो सब चलेगी घर खाली हो इस्द को साधिया का बाप अंदर लाया घर के और वो कमरा दिखाया जहां इसकी बेटी की बूटी बूटी शिकारी कुटों ने नौची थी। और वो जखमों को बरदाश्ट ना करते एवी इस जालिम दुनिया से चल बसी। बानो बिलकुल गम से निधाल होती इस्द के स साहिब जी नाराज होग थी वो मुझसे इस दिन पहली बार वो मुझसे अलग सो। मैंने गुसा भी बहुत किया था इसे। वो नाराज होकर इस कमरे में अलग सो। बच्ची थी खिलकी खिली रह गे इस से। वो दरिंदे खिलकी की जाली तोड़ कर अंदर है। मेरी बच् मा को देखो बच्ची मेरी जबह होती रही अपने ही घर में और मैं गाफिल मींद सोती रही। कितना तड़पी होगी मेरी बच्ची। इनको जर्रा रहम नहीं आया। और तीनों ने मिलकर बारी बारी उसे नोचा। उसने कितनी आवाजें दी होनेगी मुझे। कितना तवप कर पुकारा होगा। मुझे कुछ नहीं दिया। दबोच लिया था मेरी बच्ची को उन जाल्मों ने। काश में इसे मिना लेती ना सोने देती उसे खुद से अलग। तो आज वो अपनी तकलिफों के साथ मन्नों मिटी तले ना होती। मेरी बच्ची के साथ इतनी जियादती ना होती। ना लूटते वो इसकी इस्ज़त को वो किसी को मुन्ह दिखाने के काबिल नहीं रही थी। असली सारी दुनिया से मुन्हमोग एमशा कली बानों की आवाज बंद हो रही थी। साहिब जी आपका बहुत बड़ा घर है। आप भी बीजी को मिना लें। उन्हें अकेला ना सोने दिया करें। इनसे उस तरह रूट कर जुदा ना हूँ। रूटने वाले मेरी बच्ची की तरह एमशा कली रूट की तो पलट कर नहीं गे साहिब जी। बानो की बात से इस्द खौफ से लरज उठा। साहिब जी मिना लो बीबी को। इस्द तसली के दो लफ़ भी ना बोल सका। एक अजीब से खौफ ने असको आगहरा। ये सब सुनकर राबा का दिमाग बिलकुल मफलूज होकर रह गया। अच्छा एवा वो मर गे। वरना लोग उसे रोज मारते। रोज वो इस लट जाने की अजियत से गुजरती। इसकी इस्द लोटने वाले तो छपगी कही। लेकिन वो ना छप सकती इस दुनिया से जहां इसका इस्तेहसाल बार बार होता। अच्छा एवा वो लुकमा अजल बंग लोगों के रवेयों का लुकमा नहीं बनी। वरना लोग रोज उसे चखने आते फिर ठोक कर भी चले जाते। लोग उसके जखम भरने ना देते कभी भी। अच्छा किया वो सब की नजरों से ओजल होकर अल्ला की निगहबानी में महफूज हो गिमशा कली। बहुत अच्छा एवा खाला वो एल ले गया उसे जबरन्यल और रहग में राबा को कुछ समझ नहीं आ रहा था वो किया कह रही है। वो राबा को लेकर घर आ गया। सुनो। रताबा इसद ने इसे फिर आवाज दी वो जहनी तौर पर उसे हाजर ना लगी। रताबा इसद ने इसे हाथ से पकड़ा तो वो उच्छल पड़ी, क्या एवा है क्यों इतनी अपसीट हो, कुछ नहीं, चिलूई आराम कर लो थोड़ा, इस्द, उसने इस्द का हाथ पकड़ा, आपके कमरे में सौसक्ती हो, इस्द ने इसके चहरे को बगार देखा, इसका सुनहरी रन पीला पड़ रहा था, एक अजीब सा खौफ कर्ब की सूरत इसके चहरे का इहाता कई एवी था, हाँ सौसक्ती हो, चिलूई, वो इसके पीछे पीछे गी, इस्द ने इसे सलीपिंग पिल दी ताका वो सुकून से सौसके, वो इस्द के करीब फर्ष पर चादर बच्चे ही सौग, इस्द की आँख अभी लगी ह थी के, राबा एक दम गहरी नींद में चला, इस्द उठ गया, छोड़ दो, छोड़ दो, ये क्या कर रही हो, इस्द इसके पास बैठा, रताबा, रताबा, उसने आँखें खुली, छोड़ो मुझे, खुदा कली छोड़ो मुझे, इस्द ने इसका चेहरा हाथों में लिय रताबा, मैं इस्द हूँ, एविश में एक या एवा है, इस्द, वो, वो भी तीन थे ना, इस्द ने इसे पानी पिलाया, उठो यहां उपर बैड पर लेटो, इसकी ये हालत इस्द की समझ से बाहर थी, क्यों लिया था उसने इतना असर सादिया के साथ होने वाले हादसे का, राबा इसका हाथ मजबूत से थामे सौग, लेकिन इस्द की नींद अरग थी, इस्द के कान में इसका जुमला गुंजा, वो भी तीन थे, उन थे वो तीन, राबा कुन तीन लोगों की बात कर रहे थी, सोच सोच कर इस्द का दमाग फट रहा था, कहीं ये सच तो नही कि इसका भी रह पेवा, और तीन लोग, इस्द एक दम से उठकर बैठा, इसका दिल बंध होने लगा, राबा की बात पर के वो भी तीन थे ना, फिर इसने जुरजुरी सी ली, नहीं ऐसा नहीं हो सकता, उसने इस ख्याल को जुटलाया, सुबह होने को थी, इस्द ने आज भी आफिस से छटी कर ली थी, राबा का प्राबलम उसने अस्वत से डिसकस किया, यार कुछ लोग ओवर सिंसिटिव होते हैं, ऐसे हादसात इनके दिल और दिमाग पर बहुत गहरा असर छोड़ जाते हैं, कुछ दिन में ठीक हो जागी, तुम उसे सिल्पिंग पिल्स दे ते रेव में नाम मेसिज कर देता हूँ, सीट हो जाएगी दो चार दिन में, राबा नमाज से फारिग होकर किचन की तरफ जाने लगी, लाहोर जाना है तुमने, कुछ दिन कली भेज दूँ, उसने नामे सर हिलाया, वापस आ जाना कुछ दिन में, नहीं जाना मुझे, मैं यहाँ ठीक हूँ, ओके उम्मी को बलवा लूँ, उसने फॉरण हां में सर हिलाया, इस दने नर्गिस को बिलवा लिया कराची, राबा नर्गिस के आते ही खुश होग थी काफी, इस दने कुछ दिन में चौकिदार अरेंज किया, और उसकी फैमली को भी रख लिया साथ, सर फिर डिनर की भी सारी अरेंजमेंट खुद की, इनके आने तक हर चीज रेडी थी, मिसिस हमदानी और हमदानी बहुत प्यार से मिले राबा के साथ, अलबता माया के मिजाज जरा तीखे थे, राबा ने सर से पाहे तक इसका जाजे लिया, दुबली पुतली दराज कद, जी बेहद गोरा रंग, खड़ी नाक और इस पर इसकी अकड़, राबा को वो बहुत अजीब लगी, राबी, मीब के साथ उसने खाना लगाया, सब ने खाना बेहद शौक से खाया, और कुछ बातें करने के बाद अपने अपने कमरों में चलेगी, राबा रात देर तक राबी की बेल बजी, वो मोबाल उठाने कली जैसे ही नींद में करवट बदल कर आगे बढ़ा तो बैड से नीचे राबा पर जागे राबा, वो जैसे ही बौकला कर चलाने लगी तो इस ने फौरन इसके मुन पर हाथ रखा, और आधी चीख राबा की हजम हो गए, चला मत, मैं इस्द, उसने हाथ बढ़ा कर लेंप की लाट लगा, लेंप की पीली पीली रोशनी राबा के चहरे पर ऐसे फैली जैसे सुबह का सूरज अंधेरे की ओट से उभरता है, इस्द पिल भर उसकी कालिसिया आखों में खोसा गया, इस्द का वजन इतना ज्यादा था कि वो हल ही न सकी, राबा ने इसका हाथ मुन से हटाया, और लंबे लंबे सांस लेने लगी, उठी मेरे उपर से, इस्द को जब एहसास एवा तो वो फौरण उठकर बैठा, वो भी बैठी और दोपटा ढूनने लगी अपना, इस्द बहुत गहरी निगाहों से उसे देख रहा था वो उसकी निगाहों से घबरा कर उठ खड़ियो, क्या करना चा रही थे आप मेरे साथ, मैंने क्या करना है, गिर गया था, इसी तरफ मेरे उपर गिरना था आपने, क्या मतलब है तुमारा, यही के महमानों की आमद से आ मेरी नीन से फादे उठाना चा रही थे अप, आप पकड़ कर खेंचा तो वो सीधा इस्द की गोद में जा गिरी, इसके लंबे बाल आधे इस्द के चहरे पर और आधे इसके अपने चहरे पर बख्खर गी, इस्द की धर्कन एसिता एसिता तेज होने लगी, इस्द चहरा इसके करीब करके बोला, वो पीछे भी नहिट सकी इसके गिर्द इस्द की मजबूत बाहों का गेरा था, अगर मुझे कुछ करना एवा ना तो इसके लिए मुझे महमानों की आमद का तुम्हारी नींड का फादे उठाने की जरूरत हर्गिज नहीं, तमेरी पूरे एविशो हवास में भी कर सकता हूँ सब कुछ तमेरी साथ, इसकी कुर्बत से इस्द की हवास उड़ने लगे, छोड़ी मुझे, पिलेज, राबा इसकी बदलती आँखों के तेवर से डरी, इस्द की सांसें ताबा की सांसों से तक्रा रही थी, छोड़ी मुझे, इस्द ने अपनी ग्रिफ्ट धीली की तो वो फौरन उठी, लेकिन फिर वापस जा बैठी, इसके बाल इस्द की शर्ट से उलजगी थे, इस्द इसके बाल छुड़ाने लगा, राबा की घनेरी पलके इस्द को एक नजर देख कर जगड़, इस्द को इसका पलके उठा कर जुकाना बहुत अच्छा लगा, उसे शायर की घजल याद ये मस्त मस्त बेमिसाल आखें, नशे से हर दम निढ़ाल आखें, उठीं तो होश औ होईस चीने, गिरीं तो कर दें कमाल आखें, ना यूं जलाएं ना यूं सताएं, करें तो कुछ ये ख्याल आखें, हैं जीने का एक बहाना यारो, ये रुपर वर जमाल आखें, दरास प रखी हैं हलाल आंखें, हजारों उन से कतल हुए हैं, खुदा की बंदी संभाल आंखें, इस जान बोज कर इसके बाल छुडाने में देर कर रहा था, अचानक माया दर्वाजा कौल कर अंदर ए तो इसकी बानों में राबा को देख कर फॉरन वापस पल्टी, राबा अपने ब तेर वहीं बैठा रहा फिर मुनहात धो कर बाहर आया, माया उसे देख कर मुस्कुरा, गुड मार्निंग हिनरसिम, गुड मार्निंग ड्र, वो भी लानिज में आकर बैठा, तो माया ने जखकर उसकी शट से राबा के बाल हटी, बड़े रोमेंटिक है जनाम, इस्द खजि के सीने पर सर रख कर लेती, एक बात करनी है तुमसे, हाँ बोलो, वो प्यार से इसके बालों में हाथ फेरने लगा, जाजब में कल हिना डॉक्टर के पास गिती, क्यों, वैसे ही रोटीन चेक अप कली, सब ठीक तो है ना, हाँ सब ठीक है लेकिन, लेकिन क्या, जाजब मु वो मुन्ह बना कर बोली, क्यों एनस ए तुम है, यार मुझे वो मांगने वाली याद इग, जिसे तुमने कहा था कि इससे कर लो शादी कभी भी भी तुमारा पेट खाली नहीं छोड़ेगा, वो फिर एनसा, ए, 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 वो बेचारी भूक से खाली पेट की बात कर रही अंदास बड़ा मजेदार था, अच्छा छोड़ो ना इस बात को मेरी बात सुनो, हाँ बोलो मेरी जान, जाजुब का मोड चेंज होने लगा, मैंने वैसे ही हिना से बच्चों का पूछा, उसने मेरा कंप्लेट चेक अप किया टेस्ट भी करवा, रिपोर्ट्स नार्मल है और अल्ट्रासानट भी, जाजुब भरपूर रुमानवी अंदास से इसे देखने लगा, खिल कर बोलो ना किया कहना चाहती हो, वो इसकी शरारत पर मुस्कुरा, तुम जानते हो में किया कहना चाहती हो, तमेयरी मुन से सुनना चाहता हो में, निमल ने इसकी नाप दबा, बस समज जाना तुम, वो शर्मा, उफफफफफ, तुम्हारी ये अदा विल्ला मार डालेगी मुझे, ज्यादा बन्नू मत और मेरे साथ कल तुम भी चलू डॉक्續 हिना के पास, क्यों मेरा क्या काम है, क्या वो मेरा भी अल्ट्रासानट करेगी के पेट खाली है, या भराय जाजब ने इसकी मजाक उड़ा, वो नाराज होने लगी, तंग मत करो ना, बस मुझे नहीं पता तुम कल चलूगे मेरे साथ, इतनी जल्दी है तुम्हें बच्चों की यार अभी तो मैं खुद बच्चा हूँ, निमल को एनस एग, बड़े हो जाहे अब अब, और शराफत स मेरे साथ चली, है, जाजब ने आँखें पिला है, तो क्या अब तक में बदमाश बन कर तमेरी साथ चल रहा था, मेरा ये मतलब तो नहीं था, वो जाजब को नाराज होता देख कर फौरण बोली, तो फिर क्या मतलब है तुमारा साफ साफ कहो, वो उसकी डेटा देखकर सी बांधे बोली, मुझे बच्चे चाय, जाजब ने अब रोचका है, यार एक वक्त में बच्चे तो नहीं, एक ही बच्चा हो सकता है, वो जट से बोली, क्यों जड़वा भी तो होते हैं ना, जाजब जोर से एनसा, मतलब तुमने पूरा पेट भरना है, निमल ने साथ टे और जियान भी तो है, ना वो भी हमरे ही बच्चों की तरह है, हाँ है तो, लेकिन, आगे वो जाजब की आँखें देख कर चुप होगे, लेकिन, तुम है जल्द अस जल्द अम्मा बनना है अपने बच्चे की, उके चला जानीगा कल तमेरी साथ, बस खुश, निमल खुश होगे, हिना डॉक्टर ने कुछ जरूरी टेस्ट करवाई दोनों के, जो जाजब को निमल की जबरदस्ती पर करवाने पड़े, दो दिन बाद वो जाब से आते एवी रप्विट्स को लिकेट करने गया, तो इसकी कुछ रिपोर्ट्स थी, रिपोर्ट्स लेकर वो हिना ड गबरा कर बोला किया मतलब आपका, डॉक्टर एक एक लफ़ पर जोर दे कर बोली, अब आप नहीं बन सकते, सची कहानी बदबख्त, फिस्त नमबर 24, जाजब गबरा कर बोला किया मतलब आपका, डॉक्टर एक एक लफ़ पर जोर दे कर बोली, अब आप नहीं बन सकते, ल और आपका आपरेशन भी रेल की हड़ी का हो चुका है पलस आपका एक गुर्दा भी मुकमल तोर पर नाकारा है शायद इसी हादसे की वज़ा आपके साथ ये पराबलन से लेकिन मैं को इलाज को उमीद नहीं मिस्टर जाजब में आपको जूटी तसली आको जूटी उमीद नहीं दोनेगी आपका पैसा बहुत कीमती है और मेरा वक्त मैं नहीं चायती किसी जूटी आसपर में जाय करूं अपना वक्त और आपका पैसा देखें आपकी वाफ में को प्राबलम नहीं प्राबलम आप में है और को इलाज नहीं इसका अलबता अप अपल्ला से दूआ म वो गारी की सीट से सर टक्रा कर रोने लगा ये क्या हो गया था इसके साथ कि वो सारी जिंदगी बॉप बनने से महरूम रही गा और निमल जो इतनी अलिफाकसाटिड है अपने बच्चे के लिए इसका क्या होगा औरत की सबसे बड़ी खोहिश होती है माँ बनने की इसे जब और इल्म एवा के वो माबन ही नहीं सकती तो क्या गुजरेगी इस पर अल्ला ने इसे इतनी बड़ी निमत से महरूम कर दिया था क्या अब मेरी महरूमी के साय तले निमल भी तरसती रही गी रिपोर्ट्स उसने सारी फाड़ दी बहुत मुश्किल से वो खुद को समहाल कर घर गया निमल इसका बे सबरी से इंतजार कर रही थी कहां रहगी थे तुम कब से वीट कर रही हो में वो इस से नजरे नहीं मिला पा रहा था कुछ दोस्त मिल गी थे इनके साथ था निमल ने गोर से इसके उतरे-उतरे चेहरे की तरफ देखा एवा जाजब कुछ नहीं य निमल उसे देख कर परेशान हो गए, कि उस तरह तो उसने कभी नहीं किया था कि मुनहफेर कर सो जाए, वो तो उसे देख देख कर जीता था, निमल समझगी कि वो जरूर किसी परेशानी में मुटतला है, उस वक्त तो वो कुछ ना बोली और सुबह का इंतिजार करने लगी, हमदानी साहब और उनकी मिसिस कुछ दिन में वापस चलेगी माया को कराची छोड़ कर, माया का इंटरेस्ट बुजनस के साथ साथ इस्द में भी बढ़ने लगा, इस्द में फिर दाबा से अपना कमरा अलग कर लिया था, ये कहकर के अब घर में काफी लोग है, और माया भ इस्द की खुशी में ही इसकी खुशी थी, रात के बारा बज रही थे माया और इस्द एक साथ लान में बैठे एवी थे, माया बड़ी दिल्चस्पी से इस्द को देखते एवी बोली, एक बात पूछो तुमसे, हाँ पूछो, तुमारा अताबा के साथ क्या रिश्टा है इस्द खामोश रहा, बोलो ना चुप क्यों होगी, इस्द इसे देख कर बोला, तुमारा सवाल कुछ अजीब सा नहीं, नहीं, मेरा सवाल अजीब नहीं बलके तुमारा रिश्टा बड़ा अजीब लगा मुझे रावा के साथ, क्यों, ममा ने बताया तुमारी वाफ है व जब मालूम है तो पूछा क्यों, मुझे नहीं लगता वो तुम्हारी बीवी है, इस्द आस्मान की तरफ देखने लगा, हाँ शायद सही कह रही हो तुम, तो फिर कौन है वो, मेरी मजबूरी, क्यों उलजा रही हो खुल कर बात कर सकते हो, अच्छे दोस्त हैं हम, पिले सियार को और बात करो, जब मैंने पहली बार उसे देखा यहां और फिर तुम है, तो वो तमेरी घर की नौकरानी लगी मुझे, लेकिन जब सुबह तुम है इसके साथ देखा तो मामा से पूछा वो बोले तुम्हारी वाफ है ये, मुझे तो हैरत का धचका लगा, ये वो आम सी लड़की जिसका कद भी तमेरी कंधों तक मुझे से पहुचता है, वो आम से हुलिये में आम से लबास वाली तुम्हारी वाफ कैसे हो सकती है, और तुम्हारा बहेवियार भी बहुत अजीब सा है इसके साथ, इस ने इसे गोर से देखा, बात करते एवी इसके लहज तक बातें करते रहे, माया सुबह उठकर नीचे सुनो लड़की, उसने अरताबा को आवाज दी, जी, मेरे कपड़े प्रिस कर दो जल्दी से, राबा नी इसके हाथ से कपड़े लेकर राभी को दी और खुद वो नाश्टा बनाने लगी, माया इसको देखती रही, इस नी तले इसके साथ इसकी गुलाम बने रह रही थी, जबकि इस्द उसे देखता भी नहीं था, ऐसी कौनसी मजबूरी थी या कौनसी कमजोरी जो इस्द ने इसे अपने साथ रखा एवा था, हीलो, इस्द ने चुटकी बजा कर उसे अपनी तरफ मतوج्जे किया, कहां गुम हो म मैडम, कहीं नहीं, चलू लेट हो रही है आफिस से, पिंसल एल के साथ पेंट कोट पहने वो इस्द के साथ कदम से कदम मिलाती बाहर गे, दोनों को एक साथ देखकर डाबा की आँखें भरे, आप ऐसी लड़की डिजर्व करते थे इस्द, और उम्मी ने मुझे जबरदस आपके सर पर थोब दिया, ना जाने कब तक हमरे इस रिश्टे का आप बोज अटेई फिरेंगे, वो खुद से बातें करती अपने ख्यालों में गुम थी, डाबा जी, राबी ने इसे इविज दी, काल पर निमल बीबी है आपको बिला रही है, वो हाथ टावल से सिखाती और निमल के साथ बातों में लग गे, इस्द के रोई में कुछ बदला आया आ नहीं, यार में इस से को ऐसी उमीद नहीं रखती अब, वो जीता जाकता इनसान है को मौसम तो नहीं के खिजां के बाद बहार में बदल जाएगा, राबा इनसान की नफरत महबत में बदलने क को मौसम नहीं होता, ये बे मौसम भी हो तो अच्छी लगती है, क्या तुम नहीं चाहती के वो तुम है चाहे, क्या तुमने कभी इसकी चायत पाने की उमीद नहीं लगा, मैं इसे चायती हूँ ना इतना काफी में, जरूरी तो नहीं के बदले में चाहे जाने की खाहिश हाँ महबत को पाने की खाहिश को अन्होनी नहीं। पत्यार महसूस होती है लेकिन मैं सोचती हूं कब तलक। आखिर कब तक उमीदों का दामन थामे हकीकत से मुनमोडे रे। आखिर कब तक। खाबों का नगराबाद कर लेने से हकीकत को फरेब जान लेने से जिन्दगी हमरे हसब मन्शा तो नहीं हो जाती। बेसबात मौसम के इंतिजार में बहार की उमीद में जिन्दगी भी ठकने लगती है। तो फिर क्यों ना इमकानाच से एटकर जिन्दगी की ठकन से पहले ही हम अपनी ताकत अपनी तवाना महफूस कर ले। खाबों के अधराक से क्यों ना अपनी मश्किल तरीन जिन्दगी थोड़ी सहल बन क्योंकि ताबा के लहजे में चुप ही उदासी वो महसूस कर लेती थी निमल ने राबा से बात करके इस्द को काल मिला हाल इहवाल के बाद वो अपनी बात पर मुझे कुछ कहना था तुम से हाँ कहो तुम पहले वदा करो राबा से कुछ नहीं कहोगे इस्द खामोश हो गया तुम्हारी बीवी है वो तुम्हारी तवज्जो की तुम्हारी महबत की असल हकदार लोग तो अपने हक कली लड़ने मरने को तियार हो जाते हैं लेकिन इसने अपने हक पर आज तक लब नहीं खोले इसके साथ जो भी एवा इसकी जिम्मदार वो नहीं है इसकी किसमत है जिसने इस पर नाकाबल बरदाश्ट जल्म डई है ऐसी जिन्दगी गुजारी है इसने जो अगर मेरी आतुम्हारी होती तो हमसे कभी बिसर ना होती अब अगर इसकी किसमत ने इसे तमेरी साथ मनसूब कर दिया है तो उसे कुबूल कर लो तुम और उसके दुखों को बढ़ाने की वज़ा ना बननो जब तुम उसे इसकी बीवी होने का हक नहीं दे सकते तो उससे नफरत करने का भी तुम्हें को हक हासिल नहीं तुम बेशक इससे महबबत ना करो लेकिन एक अच्छे इनसान होने के नाते इसके दर्द का इसकी तकलीफ का मुदावा करने की कोशिश तो कर सकते हो ना इस्द बड़ी मुश्किल से इसकी बातें सुन रहा था क्यूंकि वरतावा और अपने रिष्टे को लेकर नर्गिस के अलावा किसी की बात सुनना पसंद नहीं करता था वो ये भी पसंद नहीं करता था कि उसे बार बार ये एहसास दिलाया जाय के राबा इसकी बीवी है मिमल की सारी बात सुन कर वो बोला खत्म हुग तुमहारी तकरीर या कुछ बाकी रहती है निमल को काफी तप चड़ी इसकी बातों को तकरीर कहने पर इस्द किया समझते हो तुम खुद को इस्द बड़े इतमिनान से बोला इंसान मुझे तो नहीं लगता के तुम इंसान हो तुम्हारी अमी का भी यही ख्याल है बहुने भी मुझे इनसान नहीं समझा मिमल को काफी गुस्षा आया अगर अमी तुम्हे इनसान ना समझती तो आज रावा की जैसी जिνदगी तुम जी रही होते तुम भी बगबगत कहला जाते जगाय जगाय जमाने की ठोकरों पर होते और जिस कुरसी पर बैटकर इतनी अकड़ दुका रही हो ना वो मेरी मा की वज़ा से है वरना इसी आफिस के आइस जैसे किसी दूसरे आफिस के चपडासी होते तुम और जिन आफिसर्स के साथ तुम कदम से कदम मिला कर चल रही हो ना आज मेरी माना होती तो किसी फुट पाथ पर बैठे उन्ही आफिसर्स के शूज पालिश कर रही होते या तलवे चाट रही होते तुम इस से इतनी बत्तमीजी के साथ आज तक किसी ने बात नहीं की थी और ये निमल थी जिसने इसे कपड़ों की तरह धोकर रख दिया था वो अपनी इतनी इंसल्ट बरदाश्ट ना कर सका और चला कर बोला शीट अप इतनी बत्तमीज हो तुम मुझे नहीं मालूम था गुस्से से इसने फोन काटा और अब खेर ताबा की नहीं थी निमल ने तो अपनी भडास निकाल ली थी लेकिन अब इसका बाटना बेचारी राबा ने सहना था वो गाड़ी लेकर गुस्से से फोरण घर पहँचा राबा सेकेंड फलोर पर फूलों को पानी दे रही थी दाबा कहा है राबी से पूछा वो सबसे उपर वाले छट पर है वो दंदनाता एवा सीड़ियां चड़ा राबा नीचे आर ही थी दोनों का जबरदस्ट टक्रा एवा वो बना सांस लिए इस पर चलाया का कहा है तुमने निमल से गुस्से से इसकी उबलती आँखों को वो देख कर डरी ममम मैंने तो चटाख की आवाज पूरी सीड़ियों पर गुंजी एक नहीं दो तीन चार जोरदार थपड़ इस ने इसके मुनह पर मारे वो चक्रा कर हिग पिल भर उसे कुछ के ही नहीं दिया हर वक्त अपनी मजलुमियत का ढोल पेट कर क्यों जलील करवाती हो मुझे तुम दूसरे से तपेड इतने जोर के पड़े थे इसे कि वो कुछ बोलने असमजने के काबिल ही ना रही इस ने जोर से इसका गला दबाया अगर अब उमी ने निमलने अ किसी ने भी तमेरी हवाले से मुझ से को बात किया मुझे समझाने की कोशिश की तो इसका खम्याजा तुम है ही बगवेतना होगा अगर मैंने अपने अंदर वहशी मर्द को सिलाया है ना तो उसे जगाने की कोशिश मत करो समझ फिर वो उसे वहीं सीलियों पर छोड़ कर खुद आफिस चला गया राबी ने वो मनजर अपनी आँखों से तो ना देखा लेकिन इस के जाते ही वो उपर और राबा का चेहरा देखकर वो डर ये ये ता एवा आपको वो क्या कहती इससे चुप चाप देवारों का सहारा लिए नीचे आने लगी राबी ने इसे सहारा दिया तो इसने मना कर दिया तुम जा राबी यहां से आपको ऐसे छोड़ कर में नहीं जा सकती साहिब जी ने क्यों मारा है आपको वो आंसू रोके एवी रानिदी एव आवाज में बोली मुझे नहीं मालूम राबी उसे कमरे तक ला राबा ने इसे घर समभालने कली वापस भेज दिया इसमें इतनी भी एमत ना रही कि वो निमल से इतना पूछती कि क्या बात की थी इसने इस्द से शाम को इस्द के आफिस से आने से पहले ही निमल का फोन फिर से आया राबा ने बात ना की क्यूंकि वो रुपड़ती फोन पर और फिर निमल ने इस्द को और इस्द ने इसे नहीं छोड़ना था हसब मामूल वो रात किचन में रोटियां पका रही थी माया जूस लेने किचन में इतो इसकी नजर ताबा के चहरे पर जा रुकी वो इसके पास ए ओ मागाड ये क्या किसने मारा तुम है वो रोटी तवे पर डाले बोली किसी ने नहीं तो फिर ये सूझे एवी गाल और उन पर उंगलियों के इतने गहरे निशान वो हैरत से आंखे फाड़े इसे देखने लगी इस्द ने अंदर आते एवी कहा मार ये एमशा अपनी हरकतों पर खाती है माया इस्द के पास एक क्या मतलब कैसी हरकतें इस्द को अब तक इस पर घुसा था जलालत वाली हरकतें क्यों ऐसे कौन से जलील काम करती है ये तुम छोड़ो उसे इस्द माया का हाथ पकड़ कर उसे बाहर लाया तुम उसके बारे में कुछ बताते क्यों नहीं मुझे से यहां देखकर कोफ्त सी होती है मुझे कौन है ये व्ल सब उसे तुम्हारी बीवी क्यों समझते है क्यों रह रही है ये तमेरी साथ और आज उसकी ये हालत किस ने की? इस्द ने स्मोकिंग स्टार्ट कर दी थी वो लॉटर से सिग्रेट सुलगा कर बोला मैंने वाट? माया की आवाज अच्छी खासी बलंद एव वो लान में बाहर आ गया माया जल्दी से इसके पीछे ए तुमने स्मोकिंग कब से शुरू की? आज से पहले तो मैंने सिग्रेट कभी तमेरी हाथ में नहीं देखा इस्द सिग्रेट के देव से खासने लगा माया ने इसके मुन से सिग्रेट चीना तो इसके लंबे नाखुन ने इसका होनट जखमी कर दिया वो सॉरी ये तरेका है यार जब पीना नहीं आता तो क्यों देव की नजर खुद को करते हो? क्या एवा है बता मुझे इतने डिप्रेशन का शिकार क्यों हो? माया ने इसका हाथ अपने हाथों में थामा मैं दोस्त हूँ तुम्हारी तुम ट्रस्ट कर सकते हो मुझ पर इस्द में बालों में हाथ फेर कर गहरी सांस ली ट्रस्ट पहले में खुद पर तो कर लो माया ने बड़े प्यार से इसे ट्रेट किया अच्छे दोस्त एक दूसरे का याय होते है मुझे अपना अक्स अपना आप समझ कर शर कर सकते हो दोस्त होने के नाते में तुम से अलग तो नहीं बोलो कौन है ये वो इस्द का हाथ थामे सरसब्स घास पर बैठी इस्द घास पर बैठा तो एक एक करके घास के तिनके नोचने लगा इस अब कुछ बोलोगे भी आखरी बार पूछ रही हूँ इसके बाद मैंने नजर भी आना तुम है क्या रिष्टा है तुमारा इस से इस्द की वो बहुत अच्छी दोस्त थी वो जानता था वो भी इसी की तरह बहुत जिद्दी है और बना सच जाने वो टलने वाली नहीं निका एवा था इसका और मेरा आज से डे साल पहले कुन हालात में एवा था माया ने इससे पूछा वो कैसे हकीकत बताता उसे जिससे वो आज तक खुद नहीं जान पाया था अमी ने जबरदस्ती इसके साथ शादी की थी मेरी मैं आज तक उसे कुबूल नहीं कर सका कौन है ये कहां से मुझे कुछ नहीं पता बस इतना जानता हूँ लावारिस है ये माया की आंखें हैरत से खिली कै? लावारिस लड़की तुम्हारी बीवी कम आन यार जूट तो मत बोलो मुझसे तुम मैं जूट नहीं बोलता कैसे कर दी तुम्हारी मामा ने शादी? सगी मा है तुम्हारी वो हाँ सगी समझ लो क्या मतलब सगी समझ लूँ? हुपभो है वो मेरी उन्होंने पाला है मुझे यार मुझे नहीं लगता के वो तुम है अपना बेटा समझती है कही ना कही को ना को बात जरूर है जिसका बदला उन्होंने तुम से लिया राबा जैसी लड़की से तुम्हारी शादी करके नहीं यार वो ऐसी नहीं है हम दोनों बेउं की वज़े से इनका एनस्ता बस्ता घर खराब एवा इनका शोहर उनको छोड़कर चला गया अफ्ते हमारी खातिर वो अपनी ममता से भी दस्तबरदार हो गए बहुत लाड प्यार से पाला है उन्होंने हमें कभी माबाप के नहोने का एहसास होने ही नहीं दिया जब मा की जरूरत महसूस एओ तो वो मा बन कर जान लिये हाजिर रहे जब बाबा का नाम आया तो वो शफकत का रूप धारे मजबूत चटान की तरह हमरे सामने थी इस ने माया की तरफ देखा कितना अर्सा हो गया इनको शोहर से दूर रहते एवी चौबीस साल लेकिन अब वो लूट ए है और उनकी बेटी मेरी भावी है कब की उन्होंने अपनी बेटी से तमेरी बेकी शादी तीन चार मा एवी है और तुम्हारी शादी को डे साल यानि इनके शोहर और बेटी की वाक्सी से पहले उन्होंने तुम्हारी शादी की रावा से माया ने अब रू उचका उफफ मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा कि को अपने ही खून से अपनी महरूमियों का बदला उसतरा भी ले सकता है क्या मतलब है तुम्हारा मतलब साफ है भूले भूले इस जी प्यार से उन्होंने तुम दोनों बेयों को असली पाला के इनके बढ़ापे का को सहारा ना था तुम दोनों के अलावा शोहर ने तलाक नहीं दी थी शादी भी नहीं कर सकती थी वो और को चांस ही नहीं था इनके पास असली अपनी नफरत की जोड़े इनके अंदर पनपती रे किस तरह वो अपनी महरूमियों का अपनी तनहाई का बदला ले 24 साल अपने शोहर और अपनी उलाद से दूर रहना किसी किली मुम्किन नहीं 25 अपने अंदर की जलती आग में जवान होने पर उन्होंने तुम्हें जोंट दिया 25 साफ साफ बात करो कहना किया चाहती हो 25 मायर यही कहना चाहती हो कि अपनी सारी जिंदगी की कुर्बानियों की भींट उन्होंने तुम्हें चड़ाया है अपनी जिन्दगी तो उनकी जाय एव सारी अब उन्होंने तुम्हारी जिन्दगी सौल की है वरना को इतना पागल नहीं कि किसी भी राचलती लावारिस लड़की को अपने घर की इज़त बना ले तुम इतने गी गुजरे तो नहीं थे आ इतने गिरे एवी क्रेक्टर के के तमेरी लिये को इज़त दार शरीफ घराने की लाव पार्टनर ना मलती इस्द घुसे से खड़ा एवा पूरी दुनिया एक जगा और मेरी मा एक जगा अगर वो अपने मुन से खुद इस बात का इकरार भी कर देना तो मैं तब भी यकीन नहीं करूँगा कि वो मुझे अपनी महरूमी की नजर करेगी लिहाज़ा इनके बारे में इंदे तमेरी मुन से ऐसे अलफाज ना सुनो माया हाथ ज़ाड कर खड़ियो और दाबा के बारे में क्या ख्याल है वो अपने उपर होने वाले जल्म का बदला नहीं ले सकती तुम से याद रखना इस जब औरत हर जल्म जियादती खामोशी से सहना शुरू कर देना तो डरो इसकी खामोशी से क्योंकि इसकी खामोशी बहुत बड़े तूफान का पेश खेमा हो सकती है तुम तो इससे नफरत कर रही हो आज लेकिन कल को इसकी नफरत का मुकाबला तुम मर्द होकर नहीं कर सकोगे औरत एक बहुत खुबसूरत यही की मानिंद होती है लेकिन तूटकर जब बिखरे तो इसका हर टुकड़ा खंजर की हैसियत अख्तियार कर सकता है वक्त पर हिफाज़ती बंद बांध लो तो बहतर होगा वरना तबाव व बर्बाद हो जागे बर्बाद वो होते हैं जो आबाद हों गिस्द की बात माया के दिल पर लगी कब तक बुजारोगे ऐसी जिन्दगी जब तक जिन्दगी है शायद तब तक क्या तुमारा दिल नहीं चायता तुम्हारी भी एक भरपूर प्यार महबत वाली जिन्दगी हो ऐसी बीवी हो जिससे तुम प्यार करो वो तुम से प्यार करे तमेरी बच्चे हों आम लोगों की तरहे खुशाल रहो तुम गुजारना चायता हूं ऐसी ही जिन्दगी लेकिन राबा के साथ नहीं गुजार सकता माया को आराम से इसके दिल से इसकी जिन्दगी में आने का रास्ता इस्द ने खुद दुखा दिया था वो आखों में हजार खाब लिये इसे देखने लगी इस्द उन बातों से ठक गया था उक्ताहट से इसने बात का पहलू बदला और माया के इतने वालहाना अंदाज से देखने पर मस्कुराया ऐसी नजरों से ना देखो यार कुछ कुछ होता है माया बहुत जोर से एनस वो भी एनस दिया माया ने इसका गाल पकड़ कर खेंचा बहुत अच्छे लगते हो एनस टी एवी सुबह सुबह निमल की काल इ इस्द शूज पहन रहा था उसने फोन कंधे से कान के साथ लगाया हीलो निमल ने ना सलाम किया ना हाल पूछा राबा मुझसे बात क्यों नहीं कर रही क्या है तुमने इस से पूछ लेना अपनी दोस्त से खुद ही इसको पूछने कली ही फोन किया था लेकिन वो बात ही नहीं कर रही अगर तुमने इस से कुछ कहा ना तो याद रखना अभी पहुँच जानगी कराची और तुमारा हशर बिगार दोनगी में इस्द ने गुसे से फोन काटा निमल ने फिर काल मिला इस ने काट दी इसे नहीं मालूम था कि निमल किस कदर जिदी है उसने नर्गिस के नंबर से काल मिला इस ने काल अटे अस्सलामो अलेकुम उम्मी उम्मी के बच्चे काल क्यों काटी मेरी यार तुम इनसान हो या चुडेल क्यों पीछे पढग हो मेरे निमल को इसका चोडेल कहना काफी नागवार गुजरा क्या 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 कहा तुम ने मुझे चोडेल वो इस पर बरस पड़ी शर्म नहीं आती तुम है बहन को अपनी चोडेल कहते हो तुम है एया क्या दुखा दिया मैंने तुम इस्द इस रुई का आदी नहीं था उसने काल काट कर मुबाइल ही आफ कर दिया इतनी मुन्हफट लड़की है ये कहीं से नहीं लगता उम्मी की ही बेटी है सुबह सुबह सारा मोड खराब करके रख दिया वो नीचे किचन में आया राबा आमलेट बना रही थी वो बिलकुल इसके पीछे खड़ा एवा और जखकर इसके कान के पास मुन्ह करके बोला फोन पर बात क्यों नहीं कर रही तुम निमल से राबा ने जैसे ही गर्दन मौड कर उसे देखा तो इस्द के लबों से इसके लब जा टकरी इस्द पीछे क्या हत्ता सुन हो गया वो घबरा कर राबा ने चिम्टे के बजाए गर्म आमलेट हाथ से उठा लिया हाथ जलने से इसकी चीख निकली तो इस्द इस से पीछे एवा और उसे देखता एवा उल्टे कदम उठाता किचन से बाहर निकल गया राबा को समझ ना आया वो क्या कर रही है चाए में चीनी की जगह उसने नमक डाल दिया राबी किचन में अभी अभी दाखिल एक क्या कर रही है ये अप चाए में नमक डाल दिया है अपने राबा ने देखा हाथ में नमक था साहिब जी तो चलेगी माय मैडम के साथ अब किसकली चाए बना रही है राबा राबी को देख कर बोली वो अच्छा कब गी वो राबी ने इसके हाथ से चीनी की जगह नमक का डबा दोबारा लेते एवी वापस लिया आपकी तबियत ठीक नहीं लग रही मुझे अब जाए आपके लिए मैं चाय बना लाती हूँ नर्गिस से बात करते एवी इस घर में दाखिल एवा मैंने कुछ नहीं कहा उम्मी निमल से खामखारू रही है वो जो कुछ उसने मुझसे कहा है ना आप नहीं जानती दो मिनिट में त्या पांचा एक कर दिया आपकी बेटी ने मेरा जी जी अम्मी जानता हूँ बहन है वो मेरी लेकिन अम्मी बत्तमीजी आपको पता है मुझसे किसी की बरदाश्ट नहीं होती अरे नहीं नहीं अब क्यों मुआफी मांग रही है इस चुडेल से कहीं वो सौरी करे मुझे उके अम्मी दे रहा हूँ फोन राबा को ये लो बात करो उम्मी से राबा बात करती यो अपने कमरे में चली गए से निमल को किस्म खा कर मुतमेन करना पड़ा के इस ने इसे कुछ नहीं कहा माया काफी बना कर ला और एक कप इस को दे कर उसके साथ बैठी क्या कहा था निमल ने तुम्हें फोन पर ये तुम्हारी फुपो की बेटी है ना और तुम्हारी भावी भी हाँ और मेरी दूद शरीक बहन भी इस्द मुझे हैरत होती है तमेरी सबर और तुम्हारी बरदाश्ट पर दूसरी काल आ रही थी राबा फोन लिये नीचे और इस्द को थमाया आपकी काल है इस्द ने इस से फोन लिया तो रताबा ने इसके होंटों की तरफ देखा हलका सा जखम था ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने काटा हो फिर वो इसके बगल में बैठी माया को देखने लगी जो बड़ी अजीब नज़रों से उसे देख रही थी फिर अचानक बोली क्या हमरे मुनह देख रही हो जा यहां से वो चुप चाप चली गए जियान को गोदु में लिये निमल जाजुब के पास ए तुम मुझ से दूर दूर रहने लगे हो और काफी दिनों से नजरांस कर रही हो वज़ा जान सकती हो क्यों कुछ नहीं बस वैसे ही परेशान हो बुजनस में नुकसान की वज़ा से जियान को इस से लेकर वो प्यार करने लगा जाजुब बात बुजनस की नहीं कुछ और है तुम मुझ से छुपा रही हो वो जियान के साथ केलती एवी बोला ऐसा कुछ नहीं है उसने जाजुब का चेहरा अपनी तरफ किया जाजुब यहां देखो मेरी तरफ जाजुब इससे आँखें ना मिला सका निमल का दिल जोर से ढड़का जाजुब नजरें ये का मत नजरें मिला कर बात करो किया एवा है जाजुब कैसे टालता इसे वो जियान को लिए उठ खड़ा एवा यार कुछ नहीं ऐसा क्यों नहीं समझ रही तुम वो उसके सामने तंगे क्योंके तुम जूट बोल रही हो मुझसे मुझे क्या जरूरत है तुम से जूट बोलने की तुम तो हर बात के पीछे ही पढ़ जाती हो नहीं है तुम्हें बताने वाली बात कारोबारी मुआमलात है एव आगे से नहीं एटवनेगी अगर कारोबारी मुआमलात है तो तुम नजरे मुझसे क्यों चरा रही हो नजर अंदाज में हो रही हूँ ना तो बात यकीनन मेरे ही मतलिक है हाँ है तमेरी मतलिक लेकिन मैं नहीं बताना चायता बस यही सुनना चाहती थी होगी तसली तुम्हारी निमल इसका ये रवया बरदाष्ट न कर सकी और रूदी वो जियान को नर्गिस के हवाले करके वापस आया निमल बात सुनो मेरी यार नहीं सुनना मुझे कुछ भी वो इसके पास आया हाथ मत लगाना मुझे क्यों हाथ लगाना मना है क्या, वो और भी रूदी, हद होती है यार, मैंने ऐसा भी किया कह दिया ही कि अब तुमारा रोना बंद नहीं हो रहा, तुम कही तो नहीं रहे, जब तक बता गे नहीं तो ऐसे ही रोती रहो नगी, जाजब किया करता परेशान हो गया मजद, ठीक है फिर रोती रहो, व निमल उसे देखती ही रह गए। ऐसा क्या एवा था। वो तो इसका एक आंसु बरदाश्ट नहीं कर सकता था। और अब उसे रोता देखकर मुन ही फेर लिया। वो रात गी तक रोती रही। जाजुब भी एक पिल नहीं सुया था। वो उठकर बैठा। उधर ए मेरे वो सुफे पर बैठी एव थी। नहीं इन अब तमेरी पास भी। वो उठकर खुद इसके पास आया। निमल बात बताना चायता हूं में। लेकिन तुम बरदाश्ट नहीं कर पागी। तो क्या तुम मेरे आंसु मेरी नाराजगी सहलोगे। कभी भी नहीं। तो फिर बोल किया बात है। जाजब ने इसके इनसु से तर चहरा देखा। और दिल में बोले गया कैसे बत अभी तो हमारी शादी को चार महीने भी नहीं एवी कैसे सुना दू तुम है ये खबर। जो लोगों को कसालो बात जाकर मालूम होती है। अभी से छीन लो तुम्हारी उमीदे तुम्हारी खुशिया जाजब अब मुन्ह किया देख रही हो मेरा बोलो भी। बात करने से पहले ही जाजब के आंसु उसके गालों पर बह निकले। निमल तवप कर रहग इसके आंसु देख कर। जाजब किया एवा। उधर देखो मेरी तरफ। तुम्हारी तरफ देखा तो बोल नहीं पानी गाया निमल मजद परेशान होगी के ऐसी कौन सी बात है जाजब जल्दी बता मेरी जान मुश्किल में ना डालो बोलो किया बात है निमल मैं तुम है आगे वो रुप गया और अपने खुश्क होते हुंटों पर जबान फेरने लगा हाँ आगे बोलो निमल का दिल जोर जोर से धधधधध करने लगा यार मुझ से तुम है आौलाद की खुशी नहीं मिल सकती निमल के चहरे का रंगफ खुगया क्या मतलब? जारी है कस्त नमबर 25 निमल का दिल जोर से धधधधध खुगया यार मुझसे तुम्हें आुलाद की खुशी नहीं मिल सकती निमल के चेहरे का रंग फक्ख हो गया क्या मतलब तुम मा नहीं बन सकती कभी भी नहीं मेरे साथ रहकर सारी जिन्दगी तुम्हारी गोद खाली रहीगी नहीं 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 जिसे अब हमने बरदाश्ट करना है और अल्ला के इस फैसले पर सबर करना है नहीं जाजब ऐसा नहीं हो सकता यार मैं नहीं मानती इस बात को तुम है गलत फहमी एव है को को गलत फहमी नहीं मेरी जान बस मेरे बख्त में यही लिखा है हमरे जैसे हजारों लोग हैं जो उलाद की निमत से महरूम हैं इन बद नसीबों में हम भी शामिल हैं निमल के आंसू पानी की तरह बहने लगे जाजब ने इसे गले से लगाया तो खुद भी रुपड़ा ये कैसा इंतिहान था जहां पल भर में इनके खाब तूटकर रेजा रेजा होगी जिनकी किर्चियों की चबन ने अब सारी जिन्दगी इनकी आँखों को बे नूर रखना था राभी राबा के साथ काम करते एवी बोली राबा जी एक बात पूछों आप से वो सबजी काटते एवी बोली हाँ पूछो इस्द साहिब सच में आपके शोहर है राबा ने माथे पर बिल डाला ये कैसा सवाल है तुम है क्या लगता है क्या मैं इसकी गर्ल फ्रेंड हो गाजर खरीद गुलाम इतना घट्या सवाल ता मेरी जहन में आया कैसे क्या तुम है इस दोर में ऐसे लगते है कि बगेर निका के एक दूसरे के साथ रह रही है नाना मुआफ करना मेरा ये मतलब हर्गिस नहीं था तो फिर ये मतलब था कि हम किराय के मिया बीवी है अल्ला ना करे बीबी जी मैंने अपनी नादानी में गलत कह दिया राबा को बुरा तो बहुत लगा लेकिन इसके बार बार मुआफी मांने पर चिप होग वैसे एक बात और कहूं बीबी जी वो छुरी मेज पर पटख कर बोली रहने दो तुम पहले ही इतना गलत सवाल पूछा है तुमने ये तो मैं थी जो सहग इज़ होते तो आज थपड तुमने खाना था उनसे आ जाती तुम्हारी अक्ल ठिकाने फिर नहीं बीबी सवाल नहीं पूछना कुछ बताना है आपको अच्छा जल्दी बोलो साहिब जी ने जब आप पर हाथ उठाया था तो घुसे से सीधा नीचे मेरे पास और कहा कि मैं आपका बहुत ख्याल रखूँ और अगर आपकी तबियत खराब हुग आपकरोना बंद ना एवा तो मुझे काल करके बिला लेना फिर बीबी जी उन्होंने रात तक दस बार काल करके आपकी खैरियत पूछी थी इसकी बात सुनकर पिल भरताबा के हाथ हैरत से थमगी राबा जी एक बात और कहूं बुरा ना मानना बीबी जिन्दगी डिग्रियों के बगएर भी गुजर जाती है जिन्दगी एक ही कपड़े को सो बार पहन कर गुजरी जा सकती है इस जिन्दगी दो रोटियों के बजाए एक रोटी खा कर भी चल सकती है लेकिन जिन्दगी बगएर इज़त के नहीं चल सकती हम छोटे लोग हैं बहुत और जाहिल गनवार भी लेकिन इतने जाहिल नहीं कि अपनी औरतों को उस तरह जलील करें या उन पर हाथ अटेवा है हमरे यहां ऐसे मर्द को ना मर्द कहा जाता है जो अपनी ताकत का नशा औरत पर उतारे राबा चुप चाप सुनती रही फिर राबी की बात खत्म होने पर बोली राबी इस्द बुरा नहीं वो तो मेरी गलती ही इतनी बड़ी थी के वो मजबूर होगी और मर्द जब मजबूर होता है तो वो फिरा हाथ उठाता है या गालम गलोह से काम लेता है लेकिन इस्द ऐसे नहीं है रेनी देबी बीजी मैंने देख लिया के इस्द साहिब कैसे है इस्द किचन से बाहर खड़ा इन दोनों की बातें सुन रहा था राबी राबी फिर राबी को आवाज देता अंदर आया जा मेरा वाट काटन का सूट प्रिस कर दो राबी चलीग वहां से इस्द ताबा के बहुत पास आया वो पीछे हटी सिलिप से जा लगी मैं कल भी आया था तुम से सौरी कहने लेकिन इस्द की नजरों में राबा के होनट थे और एक बार फिर उसकी नजरों में वो मनजर लहराया जब राबा के लबों ने अचानक इसके लबों को छुआ था तो वो बेचीन सा हो गया फिर गहरी सांस लेकर बोला मुझे कल तुम पर हाथ नहीं उठाना चाये था मैंने वदा किया था खुद से कि तुम पर हाथ कभी नहीं अटेनिगा विलीक गुसे में पता नहीं मुझे किया हो जाता है कुछ समझ नहीं आता क्या कर रहा हूँ राबा एक टुक उसे देखती रही कि ये वही इजद था कल वाला माया इस्द को ढूंती एव किचन में एक यहां क्या कर रही हो तुम कुछ नहीं इससे कुछ काम था बोलो क्या एवा मुझे मारकेट जाना है क्यूंकि परसो मिसिस कमाल के वेटे का वलीमा है इसके लिए ड्रेस लेना था माया से बरदाश्ट ना हो रहा था इस्द करताबा के इतने पास खड़ा होना वो उसे हाथ से पकड़े बाहर ले चिलू मीर साथ राबा को भी ले चलते है इस्द ने कहा तो वो अच्छा खासा चिल इसका क्या काम है हमरे साथ इस्द ने इससे अपना हाथ चुडाया क्यों तुम है शापिंग करनी है तो हो सकता है इसे भी कुछ जरूरत हो ठीक है तुम ले जा उसे में कैब में चली जानेगी यार तुम तो फॉरन नार्स हो जाती हो चिलू फिर उसे में राबी के साथ भेज देता हूँ इस्द ने ताबा को हजार हजार के नोटों की गुठी पकड़ा मार्केट चली जा तुम है राबी ले जागी जो लेना एवा ले लेना राबा ने पैसे वापस कर दी मुझे कुछ नहीं लेना इस्द ने पैसे वापस लिए और कौटर में आकर राबी को दी राबा को बाजार लेकर जाना है तुमने आज शापिन कली राबी ने इनके हाथ से पैसे लिए कितने हैं साहिब जी ये पचीस हजार है और चाय तो दे देता हूँ नहीं नहीं ये काफी है माया गाडी में बैठी इसका इंतिजार कर रही थी हान पर हान बजाने पर वो भागता एवा गाडी में बैठा सबर क्या करो यार वो माया के साथ चला गया राबी राबा को जबरदस्ती साथ ले और सारी शापिंग अपनी पसंद से करवा राबा के मना करने के बावजूद हर चीज उसने बहुत आला किस्म की ली मैचिंग जूल्री मैचिंग पर्स मैचिंग सेंडल और फिर वापसी में इसे पारलर लेगे इसके बे इंतहा लंबे बालों को हल्की सील कटिंग करवा कर फशल मैनिक्योर पेडिक्योर करवा कर रात को इस्द से पहले घर पहुँची राबा इसकी फजूल खर्ची पर बहुत खफाएव लेकिन राबी बहुत खुश थी राबा को शापिंग करवा कर राबा ने एक कीमती सूट जबरदस्ती उसे भी दिलवाय तो वो और भी खुश हो गए माया का मौट बहुत आफ था कि इस्द राबा को क्यों साथ ले जा रहा है लेकिन इसे हजार हिले बहानों से भी ना रोख सकी कि मिस्स कमाल ने इस्द को राबा को साथ लाने की रोसत की थी क्योंकि लाहोर वाली हमदानी साहिब के घर पार्टी में वो रताबा से मिल चुकी थी असली इनके असरार पर उसे रताबा के साथ जाना पड़ माया पालर से तयार होकर जब घरे तो इस्द इस संग मरमर की मुरत को देखता रह गया बगएर अस्तीन के फुल फरिस्टाल की रीड फिराक में डार्क पैक अप के साथ वो शहजादी लग रही थी इस्द इसकी तरीफ कई बनाना रह सका उसने अपने गुरूर से भरे इस्टाल से थैंक्स कहा राबा कली राबी ने पारलर वाली घर बिला थी राबा की एक नामानी राबी ने और अपनी मर्जी से इसे तयार करवाया अफवाट बारीक नगों से भरी एमराडिट साड़ी पहने पिंसल एल के साथ लॉट से नेचरल मेक अप में डार्क रीड लिप इस्टिक लगाए वो फिर आज बिला लग रही थी राबी उसे देख देख कर ठक ना रही थी इस्ट ने नीचे से आवाज लगा राबा जल्दी करो देर हो रही है राबी ने जल्दी से इसके जोड़े पर ताजा गुलाब के फूल लगा वो इस्ट की आवाज पर साड़ी का पलो हाथ में पकड़े भागी तो पाहे मुडा और गिरते गिरते बच्ची राबी ने इसकी साड़ी का पलो ठीक किया अब जाहे लेकिन आर्म से राबी तुमने मुझे इतनी बड़ी एल पहना दी है मुझसे चला ही नहीं जा रहा या आर्म से चली राबी इसका हाथ पकड़ कर बाहर ला वो जल्दी से कमरे में वापस चली गए देखो राबी उस तरह का ड्रेस में ने कभी पहले नहीं पहना अजीब सा लग रहा है मुझे इस्द ने डांट दिया तो बी बी जी अगर उन्होंने कुछ कहा तो मैं सम्हाल लोंगी अब जाहे नीचे इस्द उसे बुलाने उपर आया वो कमरे से बाहर निकली ही थी कि इस्द को देखकर असको ब्रेक लग दी इस्द ने इसे सर से पाहे तक देखा वो पहचान ही नहीं पा रहा था कि ये राबा ही है राबा ने साथ खड़ी राबी का हाथ दबाया और उसके कान में सरगोशी की मैंने मना किया था तुम से कि मुझे नहीं करना ये सब अब देख लिया वो डर रही थी इस्द से इस्द के एविश और रही थे उसे देख कर उसने आगे बाह कर राबा का हाथ थामा चिलू देर हो रही है वो इसका हाथ थामे सीड़ियां उतरने लगा माया ने जब राबा को देखा तो वो भी पिल भर देखती रह इसके पुरकशिश शहरे को लेकिन फिर इन दोनों को साथ देख कर इसका खून खोलने लगा बड़े नागवार तासुरात से वो इस्द के साथ मखातिब एव हद है जल्दी करो पहले ही मौसूफा की वज़े से लेट होगी हम उपर से तुम उसे ऐसे ला रही हो पकड़ कर जैसे ये भाग जाएगी माया से बरदाश्ट नहीं हो रहा था इस्द के हाथ में रावा का हाथ वो सेंडल से टुक टुक करती गाड़ी में अगली सीट पर जा बैठी रावा को पीछे बैठना पड़ा माया का मुनह अच्छा खासा फूला एवा था क्या एवा है मुनह गुबारे की तरह क्यों फला रखा है वो नजरें सामने जमाए बोली मेरा मुनह है मेरी मर्जी ओ ओके मैडम इस्द गाड़ी चिलाते चिलाते सो बार व्यू मिरर मेरा आवा के होनेट और आँखें देखता रहा फिर ये सित्ता ये सित्ता गुंबुनाने लगा तेरी इक्केया दे विच डब के मर जानरी नोजी करदा है नैना दे समंदर विच एक तारी लानरी नोजी करदा है के के दे हो के के दे मा खाने तेरी के दे मा खाने चुके टेन नौजी करदा नैना दे समंदर विच एक तारी लानड़ी नौजी करदा ए इस वाओ कितनी خوبصورत आवाज है तुम्हारी तुम है तो प्रोफेशनली बुजनस मैं नहीं सिंगर होना चाहे था इस्द ने मुस्करा कर थैंक्स कहा माया से मिसिस कमाल के यहां पहुँच चुके थे वो माया इस्द का हाथ थामे गाड़ी से बाहर निकली और इसका हाथ थामे आगे बढ़ी इस्द ने मुड़कर राबा को देखा जो इसके पीछे आ रही थी सब में बहुत प्यार से वेलकम किया इनको राबा को वहां जाकर अपना अप सबसे जासिम्पल नजर आया वहां तो ऐसे लग रहा था जैसे पूरी फिल्म इंडस्ट्री विद माडल्स मौजूद है एक से बढ़ कर एक शायकार था वहां लेकिन राबा का बेहद मासूम सा सरापा सभी की नजर में एक बार जरूर आया फुल आवाज में सूनगज चल रही थे सब औरतें और लड़कियां उधर से उधर अदाहे दिखातें घूम रही थी और सारे मर्दों की ललचाती निगाहों का मरकज बनी एयो थी ऐसे मेरताबा एक साड कारनर वाले टेबल पर बैठी जबकि माया इस्द की साथ साथ घूमती रही सब उसे इस्द की बीवी समझ रही थे और वो खुशी से एनस पढ़ती लेकिन इस्द बड़ी सहूलत से इसका तारुफ हमदानी साहिब के नाम के साथ करवा रहा था सोमंग पूल के पास खड़ा इस्द आफिस के कुछ दोस्तों के साथ खुशगप्यों में मसरूफ था माया मिसिस कमाल के साथ स्टेज पर थी राबा बैट बैट कर ठकी तो उठकर एक तरफ घास पर तहलने लगी इसका पाहे वहाँ पर घूंते एक छोटे से पपी की दम पर आ गया वो घुराता एवा राबा के पीछे पढ़ गया वो पहले ही कुट्टों से बहुत डरती थी साड़ी अटेई वो खुद से कुछ फासले पर खड़े इस्द की तरफ भागी इस्द जहां खड़ा था वहां टालिस वाला फर्ष था और भागते एवी राबा का पाहे इस्द के पास पहुँचकर टालिस से ऐसे सिलिप एवा के वो इस्द पर जागिरी इस्द इस हमले कली तयार ना था और अपनी तरफ भागते एवी आती राबा को नहीं देखा था वो उसके तकराते ही संभल ना सका और उसके समेथ सोमंग पूल में जागिरा सभी लोग उन्हें देखकर पूल के आसपास जमा होगी इस्द का जो हाल एवा शर्मिंदगी से वो नाकाबल बरदाश्ट था पानी में डूबने के डर से राबा ने जल्दी से इस्द को शर्ट से पकड़ा इसे क्या मालूम था कि सोमंग पूली की गहरा ज्यादा नहीं होती लेकिन वो बहुत बुरी तरह से डरी इस्द को इस कदर गुसा था अपने तमाशा बनने पर कि इसका बस नहीं चल नहीं रहा था वो इसे इसी पानी डुबो कर मारता इस्द ने इतने जोर से इसे अपने साथ भींचा के राबा को लगा उसकी पसलिया इस्द की पसलियों में धंस जाहेगी वो उसे पकड़ कर खुनखार नजरों से बाहर लाया और कमर से उठा कर फर्श पर बिठाया मिसिस कमाल ने हाथ का सहारा दे कर उसे उठाया सारा मजमा इसके अर्द गिर्द था पानी से भीगा एवा था सब को अपनी तरफ देखता देखकर इस्द भी शर्म से पानी पानी हो गया इसे वापस घर जाना पड़ा माया भी बहुत ज्यादा गुस्से में थी राबा रोने लगी के अब इसकी खैर नहीं थी घर जाकर वही एवा जिसका उसे डर था घर जाते ही वो इस पर फट पड़ा सारे रास्ते भी वो इसे बातें सुनाता एवा आया तुम कहीं भी लेकर जाने के काबिल नहीं हो हर जगह हर मौके पर तुम मुझे शर्मिंदा जरूर करवाती हो अपनी इन उट पिटंग हरकतों से यार तुम चीज किया हो क्या हरकत की है तुमने वहां जानती हो किसकदर मेरी इंसल्ट एव है दिल चा रहा है मुन तोड़ों तुमारा माया उसे कॉल करने लगी बस इस जाने दो इतना गुसा मत करो तुम्हारी तबियत खराब हो जागी इसकी अपनी तो इज़त है नहीं दूसरों की इज़त इससे बरदाश्ट नहीं होती इज़्द उसे मारने को लबका तो इसने चेहरा हाथों में छुपा लिया इज़्द ने इसके हाथ सकती से अपने हाथों में दबोचे मुझे समझ नहीं आती के तुम हर चीज से इतना डरती क्यूं हो अपनी इज़त लट आगे वो माया को देख कर खामोश हो गया माया के कान खटके इस्द के एक दम खामोश होने पर इस्द ने अब तक इसके हाथ सकती से जकले एवी थे क्यूं करती हो ऐसा यार तुम हर जगा पबलिक पलेस पर ही मुझे तमाशा बनाती हो कभी प्लैन में कभी ट्रेन में कभी बारिश में और आज यहां हजार लोगों के बीच भी तुमने ये सब किया इस्द की आवाज इतनी उंची थी के राभी भी अपने कवाटर से बाहर एग या लाखेर क्या हो गया आज फिर वो जल्दी से लानीज में ए उस तरह मुझे सब के सामने जलील करके क्या साबित करना चायती हो तुम बदला लेना चायती हो मचसे राभा ने रोते एवी नामे सर हिलाया वो वो कुटा पीछे लग गया था कुटा ही था ना को शेर तो नहीं जो तुम्हें चीर फाड़ कर खा जाता हर काम गलत करती हो फिर मगर मच के आंसू भी बहाती हो वो ऐसे जैसे दुनिया का जालिम तरीन शक्स में ही हो और तुम जहां भर की मजलूम छोड़ो इजद माया ने इसके हाथ राभा के हाथों में जकड़े एवी चेड़ाई और इसे अपने रोम में ले गी इजद ने आज उसे बातें तो बहस भी अब भी भीगियो है पूरी साहिब जी भी कुछ नहीं वो पूल में गिर्ग थी लेकिन कैसे गिरी अप रहने दो अभी जा सोजा तुम राभी चलीग्र वो भी अपने कमरे में चलीग्र बिंद्या वो बिंद्या जमनाबा ने उसे आवाज लगा कुनया गाहक हाथ नहीं लग रहा आज कल और ये जो पुराने होते जा रही है इनकी जेबे भी हलकी हो रही है महंगाई कितनी है आज जरा बाहर का दौरा लगा ले कलिफटन वाले रोड पर देख को तगड़ा गाहक मिलता है तो बिंद्या जमना के पास इ फरीद का क्या एवा उसने भी कोन पार्टी नहीं देखी अरे छोड़ इस कमजात को वो आधा हिस्सा मांता है मैंने तो उसे मना कर दिया अब इस इतने खूबसूरत फलेट की आधी रकम भी दीनी है और गाड़ी भी लेने का इरादा है खुद ही कोशिश करनी होगी अब तुम आफरीन को भी साथ ले जा पच्ची कुली है अभी ज्यादा दाम मिलेगा बिंद्या ने अपने साथ साथ आफरीन को भी तयार किया दोनों ही खूबसूरती में एक से बढ़कर एक थी जमना ने इनको रोका अच्छा सुन वो घजाला नहीं ए दोबारा जो आफिस की नोकरी करती है नहीं जमना बाग इसका फोन आया था कह रही थी अभी नोकरी छूटने में कुछ दिन बाकी है चल अच्छा है वो पड़ी लिखी लड़की है हमरे काम में शामिल होग तो हमरे लिए फादे है मैं जरा आलिया की तरफ जा रही हूँ इससे पता करो इसका का काम कहां तक पहँचा निमल बहुत उदास अदस रहने लग थी इसकी उदासी इसका बुझा बुझा चेहरा देखकर जाजुब से बरदाश्ट नहीं होता था नर्गिस भी काफी बार पूच चुकी थी पर निमल हर बार टाल जाती आज नर्गिस ने जाजुब को घेर लिया जाजुब तुम दोनों के बीच किया चल रहा है कदिनों से तुम भी उदास हो और निमल भी बोला बोला फिर रही है जाजुब ने नजरें फर्श पर गाड़ी कुछ नहीं उम्मी बस वैसे ही इसकी तबियत ठीक नहीं इन दिनों क्यों क्या एवा खेरियत तो है ना नर्गिस परेशान होगे जाजुब नहीं छुपा सकता था कुछ भी नर्गिस से इसका रू देने वाला मुन्ह देखकर नर्गिस ने इसका चेहरा हाथों में लिया तो वो खुद पर काबू ना पा सका और नर्गिस के सीने में मुन्ह चेपा खूब रूया क्या एवा है मेरी जान कुछ बोलो तो क्यों रूरू कर हलकान हो रही हो मुझे कुछ बता तो सही वो रोते एवी बोला उम्मी में बाप नहीं बन सकता निमल की गोद ये क्या कह रहे हो तुम कैसे मुम्किन है ये अम्मी मेंने निमल के कहने पर अपने कुछ टेस्ट करवाय थे निमल बिलकुल ठीक है लेकिन में खबर वाकी बहुत अजियतनाक थी अब नर्गिस को इन दोनों को सम्हालना था उसने पहले अपने लिए अल्ला से सबर की तौफीक मांगी फिर अपने आंसू अपने अंदर ही उतार लिए को बात नहीं मेरी जान अॉलाद तो अल्ला की दीन है इनसान के बस की बात नहीं तमाम खाहिशात इनसान की पूरी नहीं है सी का काश तो किसी का अगर रह जाता है इसमें भी मेरे रब की को मसलेहत होगी निमल भी एक थी नर्गिस ने इसे भी सीने से लगाया मेरे रब के फैसले है ये मेरी बच्ची इनसान इसके हाथ की कट पुतली है कभी वो दे कर आजमाता है और कभी कुछ ले कर और कभी हमारी खाहिश को पूरा न करते एवी भी हमें आजमा रहा होता है हम इनसान बिलगते है सुलगते है सिसकते है चटकती है सबर नहीं करते और अपनी खोहशात दिल से निकाल पैटते है और रब से शको करते है कि इसने हमें तनहा छोड़ दिया और वो हमारी सुनता ही नहीं नर्गिस ने दोनों को पियार से देखा मेरी जान अल्ला तो हमारी सरगोशियों को भी सुनता है एक हम नादान है कि इसकी एक नहीं सुनते और हम समझते है वो हमारी दूआ कुबूल नहीं करता और मायूस होते ही हमें तीही दीमा होने का एहसास घेर लेता है नहीं बन सकती लेकिन तुम्हारी ओलादना होने से पहले ही इसने तुम दोनों की गोद भरने के लिए जियान को इस घर में पैदा किया कहा थी तुम्हारी दोस्त बख्ती और आज वो तमेरी साथ है और उसकी कोक का फूल तुम्हारी गोद में है रब से नाराज नहीं होते मेरे बच्चो इसकी मसलिहत को समझो इसकी फैसलों को खुश दिली से कुबूल करो निमल ने अपनी तरफ भाग कर आते एवी जियान को देखा जो असको मामा मामा पुकारता इसकी गोद में आगरा इसे देखो निमल इसका बाप नहीं है और इस जैसे शोहर की बीवी इसकी मजबूर मा है ये बच्चा मा के होते एवी भी मा के आचल से महरूम है इस भरी दुनिया में को नहीं इसका शायद इसी को माबाप जैसी दौलत से नवाजने कली अल्ला ने तुम दोनों को चिन लिया मेरे रब का चना हो तुम इस मासूम बच्चे कली जिसे इसने बख्ती की तरह बदबख्त नहीं रखना था क्या तुम दोनों के अलावा ये बच्चा को और इतने लाड़ से पाल सकता था इन दोनों ने नामे सर हिलाया फिर जाजब के सर पर हाथ रखकर बोली तुम दोनों बियों को पाला मेंने अपने शोहर को छोड़ कर अपनी इस नन्नी सी बच्ची को भी छोड़ दिया था मैंने क्योंके मेरे अल्ला ने मुझे तुम दोनों कली चिन लिया था मैंने अपने रब से अपना दामन नहीं छुड़ाया बलके मज़्ग मजबूती से जड़ग रब से के वो मुझे होसला और सबर दे के मैं इसके मुन्तखब होने के फैसले पर पूरा उतर सिक्कूँ और देखो आज तुम दोनों मेरी नजरों के सामने हो इमशा कली निमल ने जियान को अपने सीने के साथ भींच लिया नर्गिस की आँखों में आँसु इग जाजब बेटा अब यही तुम दोनों की उलादा है तमेरी रब का इंतिखाब है ये तुम दोनों कली और इस कली तुम दोनों राबी के वालिद का इंतिकाल हो गया था वो पूरी फैमली के साथ गहे चली गए कुछ दिन कली राबा फिर अकेली पढ़ गए शाम होने को थी इसका दिल बहुत घबरा रहा था वो लान में टहल रही थी अचानक इसके हाथ पर बाहर से आकर कुछ भारी चीज लगी वो बुरी तरह ड़ी और भाग कर अंदर चली गए इसके हाथ में काफी दर्द हो रहा था बाहर डोर बैल बजी या ला कौन आ गया उस वक्त उसने उपर गैली से छपकर जहांका तो कुछ लड़के थे गेट पर वो भागते एवी नीचे एक और टी उवी लानिच का दर्वाजा लाग किया इन में से एक दिवार फलांग कर अंदर आया वो वापस जब गेट से चड़कर बाहर उतरा तो उसके साथी भाग गी थे इस्द की गाड़ी देखकर उसने भी च्छांग लगा और दो मिनट में गाब हो गया इस्द हैरानी और गुसे के मिले जले एहसास से अंदर गया लड़के को तो वो ना पकड़ सका क्यूंकि वो इस्द के गाड़ी से निकलने से पहले ही भाग गया था लेकिन राबा इसकी पहुँच में थी वो जल्दी से अंदर आया इसके घुसे को देखकर गाड़ी माया ने अंदर पार्ग की इस्द ने जोर से दर्वाजा पीटा ताबा ने ना खोला इस्द ने फिर दर्वाजा बजाया मनहवस लड़की खोलो दर्वाजा इस दर्वाजा जोर जोर से पीटने लगा वो इस्द की आवाज सुनकर जल्दी से उठी तो दोपटा उसके पीर में उलचकर नीचे गिरा उसने दोपटा वहीं चोड़कर दर्वाजा खुला तो इस दर्वाजे को धका देकर अंदर आया वो दर्वाजे के साथ ही खड़ी थी दर्वाजा इसके मुनह पर जा लगा और वो दर्वाजा लगने से पीछे जाकर गिरी नाक से खून ऐसे बह रहा था इसका जैसे पानी का नलका हो इस ने इसके खून की परवा कई बगेर उसे बालों से पकड़ा कौन थे ये लड़के माया जल्दी से अंदर एक रताबा की नाक से बहता खून देखकर इसका सर चक्रा गया मैं पूछ रहा हूँ कौन थे ये लड़के और दिवार फलांग कर कौन भागा था मुझे नहीं मालूम कौन थे तो तुम शराफत से नहीं बतागी कौन थे वो माया ने भी पूछा चुप क्यों हो बता दो कौन थे वो लड़के इस ने देखा इसका दोपट्टा भी नीचे फर्ष पर पड़ा एवा था इस्द उसे घसीट कर कमरे में ले गया जारी है झाल झाल